Hello everyone, very very good afternoon. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि 2024 में क्या करें, बीएड करें या डीएलएड करें। यूपी डीएलएड 2024 का फॉर्म कब आएगा, UP B.ED ENTRANCE EXAM 2024 का फॉर्म कब से स्टार्ट हो रहा है, UP TET का न्यू नोटिफिकेशन किस मंथ में आएगा, सीटेट जनवरी 2024 की आंसर की कब आएगी, इसका रिजल्ट कब आएगा एंड नेक्स्ट सीटेट का फॉर्म कब आएगा, उसका एग्जाम कब होगा, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। टीचिंग एग्जाम की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए अभी कभी education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करिए ताकि जो भी टीचिंग एग्जाम की अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे बीएड डीएलएड के बारे में कि फॉर्म कब आएंगे एंड क्या करना चाहिए 2024 में। देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे बीएड के बारे में। बीएड का फॉर्म स्पेशल यूपी की अगर हम बात करें तो बीएड का फॉर्म 10 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। एंड यूपी डीएलएड की अगर हम बात करें, जिसे बीटीसी के नाम से आप लोग जानते हैं, तो इसका जो फॉर्म है आपको जो है मई में देखने को मिलेगा। बिहार डीएलएड का फॉर्म आ गया है, बिहार डीएलएड का फॉर्म आ गया है। तो जैसे जो लोग बच्चे बिहार से हैं तो वो लोग अपना फॉर्म भर सकते हैं। ओके, अब देखिए, आप जैसे बीएड करते हैं तो कहाँ कहाँ पे आप जो है फॉर्म भर पाएंगे। बीएड करने के बाद आप जो है सिक्स टू एट की वैकेंसी देख पाएंगे जूनियर की, एंड नाइन से टेन तक की वैकेंसी देख पाएंगे, एलेवन से ट्वेल्व देख पाएंगे। इसमें हालांकि कुछ जगह जैसे अगर हम पीजीटी की बात करें तो पीजीटी में कुछ जगह जैसे बिहार में, तो बिहार में जैसे पीजीटी की जो वैकेंसी आती है तो उसमें बीएड मांगा जाता है। जैसे उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में अगर आपका केवल पीजीटी है, देखना है आपको जैसे पीजीटी, तो आ, आपके पास पीजी डिग्री है तो आप देख सकते हैं। बीएड इसमें मतलब कंपलसरी नहीं होता, बीएड रहता है तो सोने पे सुहागा, कुछ परसेंट आपको छूट भी मिल जाती है। बट कुछ स्टेट ऐसे हैं जहाँ पे पीजीटी के लिए जो है बीएड अनिवार्य है। ओके, तो यहाँ पे आप सिक्स टू एट, नाइन से टेंथ एंड अलेवन से ट्वेल्व यानी कि टीजीटी पीजीटी देख सकते हैं। एलटी ग्रेड की वैकेंसी आती है एंड आपकी जो है बीईओ की वैकेंसी आती है। उसके बाद आर्मी पब्लिक स्कूल की वैकेंसी आती है, केवीएस में जूनियर की वैकेंसी हो गई, नवोदय में जूनियर की वैकेंसी हो गई। जितनी भी जैसे जूनियर हो गया, टीजीटी हो गया, जितने भी स्कूल हैं सभी में जो टीजीटी की वैकेंसी आती हैं उसमें क्या मांगा जाता है, बीएड ही मांगा जाता है। पीजीटी देखेंगे तो आपके पास होना चाहिए पीजी डिग्री होना चाहिए, यानी कि एमए, एमएससी, एमकॉम कुछ भी आप किए हो, पीजी डिग्री आपके पास होना चाहिए, तब आप जो है ये वाली देख पाएंगे पीजीटी। अब आप जैसे बीएड करते हैं तो आप सिक्स टू एट, नाइन से टेन, एलेवन से ट्वेल्व खंड शिक्षा अधिकारी यानी कि बीईओ की वैकेंसी देख पाएंगे, आर्मी पब्लिक स्कूल में देख पाएंगे। तो बहुत सारे मौके हैं। अब जैसे आप बीटीसी यानी कि डीएलएड करेंगे तो आप कहाँ कहाँ पे एलिजिबल हैं, one to five and six to eight, बस इतना ही। अब आप लोग देखिए फ़ायदा किस में है।
ना ही आप बीटीसी करेंगे, ना ही आप बीएड करेंगे। मतलब कहने का मतलब ये है कि जैसे आप बीए बीएड कर लेते हैं या बीटीसी कर लेंगे तो आपको पकड़ के नौकरी तो दे नहीं देगी गवर्नमेंट। मेहनत आपको करना ही करना है, चाहे आप बीएड करें चाहे डीएलएड करें, कंपटीशन हर जगह है। अब एक कमेंट आया था कल कि मैं बता दूं कि एक कमेंट आया था कि सर आप <clears throat> बीएड मत करने दीजिए बच्चों को, गुमराह मत कीजिए। भाई आप बीटीसी, मैं बोल दिया कि बीटीसी ही कर लो। अब बीटीसी करके सारे बच्चे प्राइमरी जूनियर में ही मास्टर बन गए, तो टीजीटी में कौन जाएगा, एलटी ग्रेड में कौन जाएगा, इलेवन ट्वेल्व में कौन जाएगा, प्रोफेसर कौन बनेगा? तो मतलब ये सब चीज़ें होती हैं, थोड़ा बहुत सोच समझ के आप लोग कमेंट किया करें। तो मैंने उसको अच्छे से जवाब भी दिया है, ठीक है। तो आप बीएड करेंगे, मतलब आपको जैसे हायर एजुकेशन में जाना है तो आप बीएड कीजिए। आपको मतलब केवल आपका ड्रीम है कि हम प्राइमरी जूनियर में ही मतलब शिक्षक या शिक्षिकाएं बनेंगे तो आप जो है बीटीसी करें। आप डिसाइड करें कि आपको करना क्या है। वैसे यूपी डीएलएड का फॉर्म आपका जो है मई में आ रहा है, बीएड का फॉर्म 10 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है। बीएड की तैयारी करना है तो आप चक्षु प्रकाशन की बुक से अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं स्टडी गाइड बुक है, सत्ताईस सौ से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सात सौ पेपर आपको मिल जाएंगे, न्यू पैटर्न पर है। यहाँ पे देख सकते हैं ये एस आर पब्लिकेशन की बुक है, ये एग्जाम पैटर्न यहाँ पे अच्छे तरीके से दिया गया है। ये इसके विषय सूची देख सकते हैं, ये पी वाई क्यू लगाए गए हैं। तो बहुत ही अच्छी बुक है, चक्षु प्रकाशन की बुक से अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। इनकी गाइड के अलावा जो है प्रैक्टिस सेट की भी बुक आती है, तो अपनी तैयारी को और भी मजबूत करने के लिए इनकी प्रैक्टिस सेट की बुक ले सकते हैं। प्रैक्टिस सेट की बुक में आपको उनतालीस सौ से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सात सॉल्व पेपर, पंद्रह प्रैक्टिस सेट आपको अलग से देखने को मिल जाएंगे। तो दोनों पुस्तकें ये आपको जो है गाइड प्रैक्टिस सेट हर मार्केट पे बहुत ही आसानी से मिल जाएंगी। आप इसे ऑनलाइन भी ऑर्डर करके घर बैठे मंगवा सकते हैं, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब यहाँ पे देखिए आपका डाउट क्लियर हो गया होगा कि आपको बीएड करना है या बीटीसी करना है, ठीक है। अब यूपी डीएलएड का फॉर्म मैंने बता दिया कि मई में आएगा। अब UP TET का फॉर्म, UP TET form जो आएगा ये चुनाव बाद आएगा, ठीक है ना। ये मान के चलिए कि अप्रैल, अप्रैल के बाद ही आएगा, अभी कोई चांस नहीं है, ओके, क्योंकि नया आयोग का अभी कार्य चल रहा है, फरवरी पूरा लग जाएगा नए आयोग में, उधर इलेक्शन आ जाएगा तो इलेक्शन के बाद ही जो भी होगा होगा, ओके। सीटेट जनवरी 2024 की आंसर की मैंने आपको बताया है कि 10 दिन बाद आपको देखने को मिल जाएगी, 10 दिन बाद 12 से 15 फरवरी के बीच में देखने को मिल जाएगी और 25 से 28 फरवरी के बीच में आपको जो है इसका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट सीटेट आपको जो है जून में देखने को मिल जाएगा, जून में, और इसका एग्जाम अगस्त में हो जाएगा, ओके। नेक्स्ट CTET की तैयारी करिए, अगर आपका नहीं निकल रहा इस बार तो अगले सीटेट की तैयारी करिए। साथ ही साथ आप जो है UP TET की भी तैयारी करते रहें, दोनों क्वालिफाई करें आप, चाहे डीएलएड किए हों चाहे बीएड किए हों, दोनों को क्वालिफाई करिए। आप सीटेट भी क्वालिफाई करिए और जूनियर भी क्वालिफाई करिए। डीएलएड है तो आप प्राइमरी जूनियर दोनों क्वालिफाई करिए, जो आप बीएड किए हैं तो आप जो है जूनियर लेवल वाला ही केवल क्वालिफाई करेंगे, ओके।
होप करता हूँ सारा का सारा डाउट क्लियर हो गया होगा। कुछ भी डाउट्स है तो आप कमेंट बॉक्स में डाउट क्लियर कर सकते हैं। सबके फ़ायदे मैंने बता दिए हैं कि आप बीएड करने के बाद कहाँ कहाँ पे जा पाएंगे, बीटीसी करने के बाद कहाँ कहाँ पे जाएंगे। ओके, तो ये आप डिसाइड करें, अच्छे से सोच समझ लीजिए, क्योंकि अभी डीएलएड का भी फॉर्म नहीं आया है, बीएड का भी फॉर्म दस फरवरी से स्टार्ट हो रहा है, एक फरवरी है, आज तीन फरवरी चार फरवरी है, तो सोच विचार लीजिए अच्छे से कि आपको करना क्या है। Okay, thank you so much. Channel को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलता है अगले वीडियो पे। Thank you so much, bye bye, take care.